महादेव जी आज आपसे कह रहे हैं, यदि आप भगवान में विश्वास नहीं करते हैं, तो कृप्या इस शक्तिशाली संदेश को छोड़ दें, क्योंकि यह उन लोगों के लिए है, जो भगवान में सच्छी आस्था रखते हैं, जो कोई भी इस विडियो को अंत तक देख उसका जीवन बदल जाएगा सर्वोच भगवान से चमतकार और आशीरवाद, मेरे बच्चे आने वाले महीने में आपका जीवन अधिक धन, अच्छे स्वास्थ्य, अंतहीन खुशियों, आश्चर्य जनक आशीरवाद, और सच्छे प्यार से भर जाएगा, जैसे ही हम इस नए सप्ताह में प्रवेश करते हैं, जान ले कि यह सप्ताह उपचार, परिवर्तन, आशीरवाद और चमतकारों के बारे में हैं, अगर आप भगवान पर विश्वास करते हैं, तो इस विडियो को लाइक करें, याद रखें कि मैं प्यार और दया का महादेव जी हूँ, जो आपकी गहराई से परवा करता है, और हमेशा आपके साथ है, विश्वास करते रहो, पूजा करते रहो और मेरी बात कहते रहो, क्योंकि तुम मेरे प्रिया बच्चे हो जो तुम्हारे जीवन में अप्रत्याशित चमतकारों का अनुभव करेंगे, भाग्यशाली संख् 1111 में बहुतायत का भगवान हूँ, और मैं चाहता हूँ कि आप अपने जीवन के सभी हिस्सों में सफल हों, अगले तीन दिनों के भीतर अप्रत्याशित वित्तिय आशीरवाद आपके पास आएगा, इसलिए इसे विश्वास और कृतग्यता के साथ प्राप्त करने के लि जलताओं और अविश्वस्निय घटनाओं का दिन है, अपनी हार्दिक पूजा के परिनाम देखने के लिए तैयार हो जाए, जल्धी, स्वास्थ्य, धन और प्रेम आपके जीवन को प्रचुर मात्रा में आशीरवाद देंगे, मैं धन, स्वास्थ्य और आपके परिवार क ये बारे में आपकी चिन्ताओं को समझता हूँ, लेकिन याद रखी, मैं हमेशा आपके पक्ष में काम करता हूँ, आज मैं शांती, उपचार और विजय प्रदान कर रहा हूँ, इसलिए अपने आपको जीवन बदलने वाले आशीरवाद के लिए तैयार करें, आने वाले सप्ताह में आपका विता हर दिन बढ़ेगा, जो आपके, आपके परिवार और यहां तक की आने वाली पीडियों के लिए परियाप्त से अधिक प्रदान करेगा, सप्ताह समाप्त होने से पहले, आप पूजा, असीम शांती, प्रचुर आशीरवाद, वित्तिय प्रचुर उच्चेत रूप से योग्या, भगवान मुझे और मेरे परिवार को असीम धन, प्रेम और शांती का आशीरवाद देते हैं, भगवान मुझे बनाने, बिना किसी शर्त के मुझसे प्यार करने और मेरी गलतियों के लिए महादेव जी को वरदान देने, और मुझे एक्षम मा देने के लिए बेजने के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, मैं आपकी दया, अनुग्रह, दयालुता और अच्छाई की सराहना करता हूँ, आपका असीम प्यार मेरे जीवन को भर देता है महादेव जी आपका धन्यवाद टाइप करें महादेव जी कहते हैं आने वाले दो महीने प्रचुर्ता, आशीरवाद और अवसर लेकर आएंगे मैं आपको और आपके परिवार को वो सब आशीरवाद देता हूं जिसकी आप इच्छा रखते हैं नौकरी, पैसा, कार और वो प्यार जिसे आप तलाश रहे हैं मेरे बच्चे आपकी पूजा सुन ली गई हैं मैं परिवर्तनकारी आशीरवाद लाने के लिए पुराने अध्याय बंद कर रहा हूं और नए अध्याय खोल रहा हूं आपका वित्तिय निवेश काई गुना बढ़ जाएगा और आप बहतर वित्य, रिष्टे और स्वास्थे का अनुभव करेंगे आशीरवाद उन्हें मिलता है, जो महादेव जी पर भरोसा रखते हैं जब आप उसके अटूट प्रेम पर आशा रखते हैं, तो आश्चर्य जनक चीजे घटित होने लगती हैं और पैसा, ऐसा लगता है कि यह सहचता से आपकी ओर खीची चली आती है, उस नदी की तरह जिसका बहना कभी बंद नहीं होता आप किसी चमतकार की कतार में अगले हैं, उत्साहित हो जाए क्योंकि इस सप्ता वास्तव में कुछ अच्छा होने वाला है इसे याद रखें, जब सब कुछ असंभव लगता है, तो मैं आपके लिए रास्ता बनाऊंगा उपचार, पुनर स्थापन, ताकत और आशा मेनू में हैं मैंने ये सब कवर कर लिया है, मैंने आपके द्वारा जेले गए संघर्शों को देखा है और मैंने आपके द्वारा बहाए गए आंसूं को भी देखा है हर आंसू आशीरवाद का वादा रखता है, मुझ पर भरोसा रखी, उन पर किसी का ध्यान नहीं जाएगा अपने आपको तैयार करें, क्योंकि आपका अगला आशीरवाद काफी होने वाला है जब आप पूजा कर रहे थे, मैं ध्यान से सुन रहा था आपके रास्ते में आने वाली अच्छाईों से आश्चर्य चकित होने के लिए तैयार हो जाएए जब मैं आपके लिए एक दर्वाजा खोलता हूँ, तो कोई भी इसे बंद नहीं कर सकता और अनुमान लगाओ की कल सुबह आपके लिए क्या होने वाला है? अच्छी खबरे और चमतकार सब महादेव जी की कृपा से इस पर विश्वास करीं, इस पर दावा करीं और कृतग्यता के साथ इसे स्वीकार करीं, यदि आप विश्वास करते हैं तो हर हर महादेव जी टाइप करें और इस वीडियो को उन साथ लोगों के साथ साज़ा करें जो महादेव जी पर भरोसा करते हैं महादेव जी आज कहते हैं, बधाई हो, प्यारे बच्चे, ब्रम्हांध आपके रास्ते से नकारात्मक्ता को दूर कर रही है, इस सप्ताह धन और खुशियां आपकी ओर आ रही है, मुझे पता है कि आपका दिमाग परिवार, स्वास्थ्य, वित्य और अपने करिय के विचा करें, चिंता दूर हो जाएगी और अवसाद आप पर अपनी पकड़ खो देगा, आपका जीवन उननती पर है, और आपका करिय और प्रेम जीवन दोनों ही आगे बढ़ने वाले हैं, इन शब्दों को याद रखें, आप पूजा में जो कुछ भी मांगते हैं, विश्वास करें कि यह पहले से ही आपका है, और यह होगा, हाँ, आप बहुत अधिक चिंता कर रहे होंगे, लिकिन यह मत भूलिए कि मैं कौन हूँ, मेरे लिए कुछ भी कठिन नहीं है, भले ही आप इसे देख न सकें, मेरे पास आपके लिए एक उत्तम योजना है, तैयार हो यह आपकी परिस्थितियों, सीमाओं या पिछली विफलताओं से बाधित नहीं है, असीमित विता, अंतहीन शांती और दैविया हस्तक्षेप की अपेक्षा करें, मैं हर चीज का निर्माता हूँ, शुरुवात और अंत, बुद्धी, ज्यान और समझ मुझ से बहती है, मे महादेव जी, आपने जो कुछ भी किया है, कर रहे हैं और करेंगे, उसके लिए मैं गर्म जोशी और कृतग्यता से भराहरिदय मांगता हूँ, मेरे तूटे हुए तुकडे लेलो और मुझे वैसा आकार दो जैसा तुम मुझे बनाना चाहते हो, आप डिजाइनर हैं, एक मात्र व्यक्ति जो मुझे पुनरस्थापित कर सकता है, मैं आपसे प्यार करता हूँ, भगवान, ओम नमाह शिव, टाइप करी, और यदि आप महादेव जी से प्यार करते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, महादेव जी कहते हैं, जब आप शारीरिक, भावनात मात्मक रूप से आहत होते हैं, आध्यात्मक रूप से, मैं यहां उपचार करने, पुनरस्थापित करने और सुधार करने के लिए हूँ, मैं आपके दर्द को कम कर सकता हूँ, और आपके घावों को ठीक कर सकता हूँ, चाहे वो कितना भी हो, बस मेरी मदद मानगें, और म और अधिक पाने के लिए तैयार हूँ। मेरे बैंक खाते में इतना पैसा होगा कि मैं शायद ही इस पर विश्वास कर सकूँ। मैं सकारात्मक सोच रहा हूँ और कल्पना कर रहा हूँ कि मुझे एक लाख रुपे मिलेंगे इस सप्ताह मेरी धन संबंधी सभी चिंताएं ठी हो जाएंगी। आने वाले महीनों में आपकी लव लाइफ और आध्यात में क्यात्रा बहतर होगी और आपकी पैसों की स्थिती आपकी उम्मीद से भी बहतर होगी। महादेव जी ने कहा मेरे लिए अपनी इच्छाओं को एक तरफ रख दो और मेरे लिए जीओ। मैं तु उन अद्बुत चीजों के लिए तयार हो जाए जिनकी मैंने आपके लिए योजना बनाई है। यही वो समय है जब आपके लिए चीजे बहतर होंगी। महादेव जी वो सब कुछ वापस लाएगा जो आपने खो दिया है जैसे आपकी शान्ती, सम्रिद्धी और अश्य की भावना। भगवान के साथ हमेशा अच्छी चीजों का मौका रहता है। मेरे बाद दोहराएं, मैं भगवान के साथ जुड़ गया हूँ और अब वास्ताव में मैं जीवित नहीं हूँ, बलकि भगवान मुझ में जीवित है। अब मैं जो जीवन जी रहा हूँ मैं भगवान के शक्ती पर विश्वास करके जी रहा हूँ, जिन्होंने मुझ से प्यार किया और मेरे लिए खुद को दे दिया। आने वाले सप्ताह में आप अपने स्वास्थ्य, काम, व्यवसाई, रिष्टे और धन की स्थिती बहतर होने की उम्मीद कर सकते हैं। महाद मुझे ठीक करो, मेरे परिवार को ठीक करो, मेरे दूस्तों को ठीक करो। मेरा विश्वास और आशा हमेशा आप में बनी हुई है। अगर आपको महादेव जी पर विश्वास है, तो इस विडियो को लायक करें। याद रखें, यदि आप जोर से कहते हैं कि महादेव जी प्रभू हैं और विश्वास करते हैं कि भगवान ने उन्हें जीवित किया है मरे हुए, तुम बचाए जाओगे, अपने दिल से विश्वास करो और सही बनो और इसे अपने मुह से बोलो और बच जाओ. टाइप करें, महादेव जी भगवान है और तुम्हें मोक्ष मिलेगा. मेरे बच्चे, याद रखें कि पदोननती और अच्छाई चीज़े मुझसे आती हैं. मैंने तुमसे जो वादा किया है, उसे कोई छीन नहीं सकता, रोक नहीं सकता, तोड नहीं सकता. विश्वास रखना शुरू कर दो. मैं तुम्हें अच्छी चीजों से नवाजा करने वाला हूँ. आपका कठिन समय खत्म हो गया है. आपके जीवन के सबसे कठिन समय के दोरान आपका द्रिड विश्वास रंग ला रहे हैं. आपके विश्वास के कारण, मैं आपको आशी करते हैं, मैंने आपके लिए क्या योजना बनाई है? अदबुत है, जो वफसर मैं खोलूंगा, जिन लोगों को मैं आपके जीवन में लाऊंगा, जो प्रभाव मैं आप पर डालूंगा, और जिन स्थानों पर मैं आपको ले जाऊंगा, वे आपकी सोच से कहीं बहतर हैं. आए भगवान की स्तुती करें, महादेव जी, करुना और आराम के पिता महादेव, जो हमारी सभी परिशानियों में हमें सांत्वना देता है. इस सप्ताह आप जो भी हासिल करना चाहते हैं, कहें कि आप सफल होंगे. आप जिस भी लड़ाई का सामना कर रहे हों, कहें कि आ दलने वाला और सफल होगा. आज, अप्रत्याशित धन आपके घर आएगा, और याद दिलाएगा कि मैं हमेशा आपके साथ हूँ. आप स्वतंत्रता, सफलता और परियाप्त से अधिक होने के एक नए समय में प्रवेश कर रहे हैं, कठिन समय समाप्त हो रहा है, और एक संदू होने के नाते, मैंने आपको दुश्मन और उसके मददगारों के खिलाफ लड़ने के लिए अपने शब्दों का मजबूत उपकरन दिया है, इसका उप्योग पूजा करने और अपने जीवन और स्थितियों के बारे में अपनी बात कहने के लिए करें. आप जो कहते हैं, उसमें अच्छा या बुरा, आशीरवाद या परेशानी लाने की शक्ती होती है. आपके शब्द कितने शक्तिशाली हैं, इसे कम मतां किये. भाग्यशाली संख्या 888 महादेव जी की शांती, जो हमारी समझ से बहतर है, महादेव जी के माध्यम से आपके दिल और दिम 888, टाइप करें. महादेव जी का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें. आपकी आत्मा महादेव जी से जुडने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें. इसे आगे देखी, इस संदेश में कुछ ऐसा है, जो आपके जीवन में प्रचुरता प् रकट करने में मदद करेगा कृपिया इसे नजर अंदाज ना करी